स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयाँ प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, national association for the blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। सफल जीवन यात्री Manish Kataria. हम बरसों से सुनते आ रहे हैं, गरीबी हटाओ। इस घोषणा का उपयोग जब जब अपने देश में चुनाव होने वाला होता है, तब हर राजकीय संगठना इसे दोहराती रहती है। इससे सचमुच कितने लोगों को लाभ मिलता है, यह तो दुनिया के सामने आज तक नहीं आ रहा है। इसी तरह शिक्षा पद्धति के बारे में होता रहता है। अपने देश में शिक्षा का अधिकार हमारी देश की घटना के मूलभूत तत्व में शामिल है। फिर भी कई सारे बच्चे इससे वंचित रह जाते हैं। यह बात अगर दृष्टिबाधित या दिव्यांगों के बारे में सोचा जाए तो सब कुछ मायने ही नहीं रखता। इसके लिए जिम्मेदार है हमारी दिव्यांगों की शिक्षा के लिए लागू की जाने वाली नीतियाँ और हमारे समाज के हर तबके में मौजूद दिव्यांगों की शिक्षा के बारे में अनास्था। इस वातावरण में भी हम कह सकते हैं कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। अगर कोई बालक आर्थिक दृष्टि से गरीब परिस्थिति में पल बढ़ रहा है और अपने आसपास में रहने वाले बच्चों को पढ़ता देख खुद भी पढ़ाई करने के लिए जिद करता है, तो परिवार वालों को उन्हें पढ़ाई का मौका देना ही पड़ता है। बचपन की आयु में जो दिव्यांग बच्चा अपनी पढ़ाई की जिद पूरी करने के लिए हर कोई हथकंडे इस्तेमाल करता है, तो वह आगे चलकर जरूर ही ऊंचा मकाम हासिल कर लेता है। और यह भी जब उसके परिवार में कोई भी संस्कारक्षम पोषक वातावरण ना भी हो तो यह बात और भी बड़ी मानी जा सकती है। ऐसे ही श्री Manish Kataria और संगीता के बारे में आज हम लोग जानकारी हासिल करने जा रहे हैं। मुंबई के उपनगर उल्हासनगर तबके के एक झुग्गी झोपड़ी वाली बस्ती में गवी समाज के कुछ लोग आकर बसे थे। उनमें से ज्यादातर या तो अशिक्षित थे या अर्ध शिक्षित। फिर भी जीवन यापन करने के लिए कोई न कोई कौशल आत्मसात कर जैसे तैसे अपने परिवार की जरूरतें पूरी करने में सक्षम हो गए थे। शहर की बगल में रहने से उन्हें यथा तथा रोजगार तो मिल ही जाता था। ऐसे ही एक परिवार में मनीष का जन्म हुआ। उसको तीन बहनें और छोटा भाई था। जन्म से ही मनीष की आंखों की पुतलियों का आकार असामान्य होने से वह अल्पदृष्टि बालक था। जब उसकी उम्र पढ़ाई योग्य हो गई तो उसे आम स्कूल में दाखिला लेने की कोशिश की गई, परंतु वहां के शिक्षकों ने उसे दृष्टिबाधितों के लिए विशेष स्कूल में दाखिला लेने की राय दी गई। उसके अनुसार मनीष को मुंबई के विक्टोरिया मेमोरियल स्कूल में दाखिल करवा दिया गया।
वहीं पर रहकर मनीष की पढ़ाई होती रही। वहां सातवीं कक्षा तक पढ़ाई करने के बाद मनीष ने अपने नाम प्रगति अंध विद्यालय बदलापुर में दाखिल करवा दिया। वहीं से वह शालांत परीक्षा उत्तीर्ण हो गया और उन्होंने अपने नाम उच्च माध्यमिक शिक्षा हासिल करने के लिए आर के टी कॉलेज उल्हासनगर में दाखिल करवा दिया। वहां से बारहवीं तक की पढ़ाई पूरी कर पदवी प्राप्त करने के लिए S I E S college Mumbai में दाखिल कर दिया। अपने शिक्षा के खर्च को पूरा करने हेतु मनीष कई सारी विद्यावेतन देने वाली संस्थाओं से जुड़ा था। इस दौरान उसने गंधर्व महाविद्यालय मुंबई से संगीत की दो परीक्षाएं भी उत्तीर्ण कर ली। महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले के एक छोटे से सातगांव देहात में एक गरीब चमार जाति के खेतीहर मजदूर के परिवार में जन्मी संगीता पट्ठे भी बचपन से ही अपने आंखों की रोशनी कमजोर होने की शिकायत करती थी। गरीब परिवार में ना ही उसके स्वास्थ्य का ध्यान रखा जाता था, ना ही भरण पोषण का। इसलिए वह बचपन में हमेशा बीमार रहती थी। समय समय पर उसे बुखार आता था। इस वजह से उनका दृष्टिदोष बढ़ता ही रहा। उस परिवार ने इसका इलाज करने की कोशिश की, पर गरीबी की वजह से भी वे असहाय थे। जब संगीता शिक्षा ग्रहण करने योग्य उम्र की हुई तो पास वाले स्कूल ने उसे दाखिला देने से मना कर दिया। संगीता के नाना मुंबई रहते थे। उन्हें किसी जरिए दादर में अंध बच्चियों के लिए पढ़ाने योग्य स्कूल है ऐसी जानकारी मिली तो उन्होंने वहां जाकर संगीता को दाखिल करने के लिए कोशिशें शुरू कर दी और संगीता को वहां रहकर पढ़ाई पूरी करने का मौका प्राप्त हुआ। संगीता ने वहीं रहकर शालांत परीक्षा उत्तीर्ण कर ली और S I E S college Mumbai से बारहवीं की शिक्षा भी पूरी कर ली और अपना नाम पदवी प्राप्त करने के लिए दाखिल किया। परंतु आर्थिक आमदनी प्राप्त करने की उलझन में उन्होंने भी एम स्कूल से आक्यूप्रेशर और मसाज थेरेपी देने का प्रशिक्षण सफलता से पूर्ण किया। तब उसे थोड़ी बहुत आमदनी होने लगी। आगे चलकर उसे थेरेपी देने के लिए विमेंस इंटरनेशनल क्लब और अंधेरी रिक्रिएशन क्लब में थेरेपिस्ट के पद पर काम करने का मौका मिल गया। लेकिन स्कूल के वसति गृह का सहारा त्यागना पड़ा। तब उसने न्याब इंडिया के काका पाटिल वसति गृह में दाखिला लेकर अपना अर्थार्जन शुरू रखा। संगीता भली भांति जानती थी कि वह अपने देहात के घर में जाकर कुछ भी नहीं कर सकेगी। कहते हैं ना ऊपर वाला रिश्तों की डोर कब और कहाँ बंधवा दे, इसके बारे तो वहीं जाने।
जब संगीता और Manish S I E S college में पढ़ाई किया करते थे, तब जाने अनजाने में वे एक दूसरे को जानने लगे। उनकी जान पहचान प्रगाढ़ता की प्रादान पर पहुंच गई और रिश्तों की डोर मजबूती धारण करने लगी। सन 2006 में जब अल्प दृष्टि मनीष बदलापुर स्टेशन से धीमी लोकल ट्रेन पकड़कर अपने कॉलेज जाने के लिए प्लेटफॉर्म पर चल रहा था, उस वक्त एक तेज लोकल ट्रेन छूटने वाली थी। उसे पकड़ने के लिए मची हुई होड़ ने मनीष को धक्का मारकर दो डिब्बों के बीच में होने वाली जगह से रेलवे ट्रैक पर गिरा दिया और वह ट्रेन छूट गई। मनीष का शरीर तो प्लेटफॉर्म और ट्रैक के साइड में था, लेकिन उसका बायां हाथ ट्रैक पर होने से वह कट गया। महीनों तक इसका इलाज सरकारी अस्पतालों में चलता रहा, लेकिन ऐसी अवस्था में भी मनीष को अपना आर्थिक स्वावलंबन प्राप्त करने के लिए कोशिशें करना ज्यादा महत्वपूर्ण था, इसलिए उसने चर्चगेट स्थित आई ए वी एच संगणक प्रशिक्षण केंद्र में संगणक चलाना सीखना जारी रखा। एक हाथ से संगणक चलाने में सफलता प्राप्त कर उसने जी टी एल फाउंडेशन द्वारा M S C I T की परीक्षा अच्छे गुणों से उत्तीर्ण कर ली और उनके उच्च माध्यमिक स्तर के शिक्षा के बल पर नौकरी प्राप्त करने की कोशिशें करता रहा। इसलिए उसने स्पर्धा परीक्षा के लिए भी अपनी उचित तैयारी करना शुरू रखा। जब मनीष अस्पताल में था तब संगीता उसे मिलने जाती थी। पता नहीं क्यों वह एक हाथ टूटे हुए मनीष को क्यों चाहने लगी। संगीता मनीष की आर्थिक मदद करने हेतु भी सहायक बनी रही। उस वक्त उन दोनों ने ठान लिया कि वे शादी के अटूट बंधन में बंध जाएंगे और जीवन भर एक दूसरे का सहारा देते रहेंगे। कब तक नसीब हमारी परीक्षा लेते रहेगा, एक दिन हम सफल होकर ही रहेंगे। सन 2011 में मनीष ने बैंक क्षेत्र में नौकरी पाने हेतु institute of banking and personnel instructor की परीक्षा देकर अच्छे गुणों से उत्तीर्ण की और वह व्यक्तिगत मुलाकात में भी चुन लिया गया। इस वजह उसे बैंक ऑफ बड़ौदा की उल्हास नगर शाखा में ऑफिस असिस्टेंट के पद पर नियुक्ति मिल गई। मनीष एक हाथ से एंड्रॉयड मोबाइल पकड़कर उसी की उंगलियों से टच स्क्रीन मोबाइल चलाने में माहिर हो गया। वह दौर था टच स्क्रीन मोबाइल का जिसने सेटिंग कर दृष्टिबाधित चलाना सीख रहे थे। इस कार्य में मनीष ने व्यक्तिगत स्तर पर अपनी भूमिका अदा की और कई सारों को शिक्षा प्रदान की।
इसी तरह उसने संगणक के बारे में भी बहुत अधिक जानकारियां आत्मसात कर ली। जब कभी भी बैंक के संगणकों में कोई समस्या हो जाती है तो उसे डोर करने में मनीष आसानी से सफल हो जाता था। मनीष ने अपने कैरियर को आगे बढ़ाने हेतु मुंबई यूनिवर्सिटी द्वारा आयोजित डिस्टेंस एजुकेशन प्रकल्प में अपना नाम दाखिल कर वह पदवीधारक बन गया और अपने बैंक की अंदरूनी दो परीक्षाएं उत्तीर्ण करने में सफलता प्राप्त कर ली। अब मनीष और संगीता ने अपने घरवालों को बता दिया कि वे दोनों शादी करना चाहते हैं, पर दोनों परिवारों के सदस्यों द्वारा इसे कड़ा विरोध किया गया। मनीष के परिवार वाले कहते कि तुम्हें नॉर्मल पत्नी मिल जाएगी, अंधी से क्यों शादी करना है, और संगीता के परिवार वाले कहते रहे कि एक हाथ वाले अंधे से शादी कर तुम्हें क्या मिलेगा, हम तेरे लिए किसी अव्यंग पति ढूंढ ही लेंगे। लेकिन दोनों अपनी निश्चय पर अडिग रहे। सन 2013 में उन्होंने घर वालों से गुप्त रखकर अपना कोर्ट मैरिज करने के लिए अंधेरी के कोर्ट में नाम दर्ज करवा दिया और 31 दिसंबर 2013 को वे दोनों विवाहबद्ध हो गए। मनीष के एक हितैषी ने उसे बदलापुर स्टेशन के पास एक छोटा सा घर किराए से दिया। नया संसार बसने के लिए मनीष की मां ने उन्हें सिर्फ दो डब्बे और एक चाय बनाने का बर्तन दिया। ऐसे में अपना नया संसार चलाना काफी कष्टप्राय था, लेकिन दोनों ने मिलकर हर मुश्किल का सामना किया और उनका सफल संसार फलने फूलने लगा। उसी दौरान मनीष की बैंक द्वारा कर्मचारियों को घर लेने के लिए 35 लाख रुपए का ऋण देने की योजना शुरू हो गई। इसके तहत मनीष ने बैंक से ऋण हासिल कर औदुम्बर नामक दत्तनगरी की सोसाइटी में अपना तीन कमरों का घर बुक कर दिया और समय अनुसार सन 2016 में वे अपने मालिकाना घर में अपना यशस्वी संसार स्थापित करने में कामयाब हो गए। अब मनीष पूर्णतः दृष्टिहीन हो चुका है और संगीता की दृष्टि भी काफी निम्न स्तर पर मौजूद है। अब उनके संसार में महक नामक एक फूल भी खिला हुआ है। मनीष और संगीता महक को शतरंज खिलाना सिखाते हैं, क्यारम खेलना सिखाते हैं और पियानो द्वारा संगीत की शिक्षा भी दे रहे हैं। महक अपनी मां को अपने घर का सामान निकालने और रखने में भी सहायता करती है। अब दोनों पति पत्नी बहुत खुशी से, संतुष्टता से, स्वावलंबी और सम्मानपूर्वक जीवन यापन कर रहे हैं।
कहते हैं ना, जहां चाह होती है वहां राह होती है। सफलता प्राप्त करने का दृढ़ निश्चय होना चाहिए। अपनी कोशिशें जारी रखनी चाहिए और ध्येय प्राप्ति के लिए अपना तन, मन, धन अर्पण करना चाहिए, ताकि कोई भी बाधा इतनी बड़ी ना बने कि वह आपके प्रगति पथ पर रोड़ा बनकर न रह पाए। अपने लगन और मेहनत के बलबूते पर जो सम्मानपूर्वक स्थान मनीष और संगीता ने बनाया है, वह सचमुच ही सराहनीय है। अपनी कठिन परिस्थितियों से जूझते हुए उन दोनों ने गरीबी, वंचितता और दुर्लक्षित परिस्थितियों में जीने वाले हम सभी को जीने की राह प्राप्त करने का उदाहरण प्रस्तुत कर दिया है, जिससे वे बन गए हैं सफल जीवन यात्री। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.